आज का हमारा टॉपिक है keys in D B M S. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था? कंस्ट्रेंट्स के बारे में देखा था। टोटल हमने फाइव कंस्ट्रेंट्स पढ़े थे। कौन कौन से थे वो? Domain constraint, key integrity constraint, tuple uniqueness constraint, entity integrity constraint और रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट। आज की हमारी क्लास रहेगी keys in D B M S. Total हम यहाँ पे सिक्स कीज के बारे में समझने वाले हैं। तो देखिए कीज का क्या होता है रोल DBMS में। कीज सबसे इम्पोर्टेंट रोल निभाती है हमारे रिलेशनल मॉडल के अंदर। क्यों? क्योंकि अगर हमें हमारी टेबल से कोई भी डेटा फैच करना है तो हमें क्या यूज़ करनी पड़ती है? हमें कीज़ को यूज़ करना पड़ता है। टोटल हम यहाँ पे सिक्स कीज़ देखने वाले हैं। कौन कौन सी है वो? Primary key, candidate key, foreign key, alternate key, super key और composite key. अब देखिए जो ये candidate key है, primary key, super key और alternate key, ये चारों कीज एक दूसरे से रिलेट करती है। चारों को एक बार में समझने की ट्राई करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखो कीज क्या होती है, जो हमारे रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करती है। चाहे कोई भी कीज हो, वो सिंपल सी बात है, डेटा को, टपल्स को यूनिकली आइडेंटिफाई करेगी। अब candidate key क्या होती है? candidate key एट्रीब्यूट या सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स होते हैं that can identify a tuple. लेकिन जो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि ये जो सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स है वो मिनिमम होने चाहिए। क्या होने चाहिए? मिनिमल होने चाहिए। सेकंड, ये दो प्रॉपर्टी को फॉलो करना चाहिए। कौन कौन सी? Not null और यूनिक, मतलब कि वो नल नहीं हो सकता और वो डुप्लीकेट भी नहीं हो सकता। अगला पॉइंट क्या कहता है कि एक रिलेशन में एक से ज़्यादा candidate key हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि ये जो candidate key है वो सिंगल भी हो सकती है और कंपोजिट भी। इसका क्या मतलब है कि अगर उस candidate key में केवल एक ही एट्रीब्यूट इंक्लूड है तो मतलब वो सिंगल है, और अगर एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट इंक्लूड है तो वो क्या है? कंपोजिट है। यहाँ पे एक टेबल है एम्प्लॉय, जिसमें ये उसके एट्रीब्यूट्स गिवन है। इन एट्रीब्यूट्स में से अगर मैं आईडी, पासपोर्ट नंबर और आधार नंबर को candidate key बना दूं, क्यों? क्योंकि मैं इन तीनों से अपने डेटा को फैच कर सकती हूँ यूनिकली।
तो मैंने क्या कर दिया, इन तीनों को candidate key बना दिया। टोटल कितनी candidate key हो गई हमारे पास, तीन candidate key हो गई। अगर मान लीजिए पासपोर्ट अकेला candidate key नहीं बन पा रहा था, तो पासपोर्ट के साथ अगर नाम नेम को इंक्लूड कर दिया जाए तो ये क्या हो जाता है, composite key बन जाती है। लेकिन यहाँ पे देखो पासपोर्ट और नेम से भी आप डेटा को फैच कर रहे हो, लेकिन आप सिंपल सिंगल पासपोर्ट से भी डेटा को फैच कर सकते हो। मिनिमम कौन है, मिनिमल कौन है, पासपोर्ट मिनिमल है या पासपोर्ट प्लस नेम मिनिमल है। तो हमें पता है कि यहाँ पे जो मिनिमल एट्रीब्यूट है वो है पासपोर्ट नंबर, इसीलिए candidate key के अंदर पासपोर्ट नंबर को इंक्लूड किया गया, ना कि पासपोर्ट नंबर प्लस नेम। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा कि candidate key में मिनिमल सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स का क्या रोल होता है। तो अब यहाँ पे तीन कीज है जो क्या बन गई, candidate key बन गई। अब इन तीनों में से जो आपको सही लगता है, सुइटेबल लगता है, उसको क्या बना दिया हमने, primary key बना दिया। तो हमने आईडी को क्या बना दिया, यहाँ पे primary key बना दिया। अब ध्यान से समझिएगा ये कॉन्सेप्ट कि आईडी यहाँ पे क्या हो गई, primary key, और candidate key क्या हो गई, आईडी, पासपोर्ट नंबर और आधार नंबर। अब अगर candidate key में से आईडी निकल गई तो क्या बचा, पासपोर्ट नंबर और आधार नंबर, केवल दो ही तो बचे। अब ये दोनों क्या बन जाते हैं, alternate key. मतलब अगर आप candidate key में से primary key को माइनस कर दे तो जो रिमेनिंग कीज बचती है, एट्रीब्यूट्स बचते हैं, वो क्या बन जाएंगे, alternate key बन जाएंगे। इतना आपको तीनों के बारे में समझ में आया। Candidate key minimal set of attributes होता है। candidate key में से हमने एक primary key बना दी और जो बाकी बच गई वो क्या बन गई, alternate key बन गई। अब ये तो बात हुई इन तीनों कीज की। अब आता है कॉन्सेप्ट super key का। किसका कॉन्सेप्ट आता है, super key का। तो super key के बारे में समझिए कि आपके पास जो candidate key है ना, candidate key, मान लो मेरे पास एक candidate key आईडी है। अब आईडी से आप यूनिकली आइडेंटिफाई तो कर पा रहे हैं डेटा को। अगर मैं आईडी के साथ नेम को भी इंक्लूड कर दूं, क्या कर दूं, आईडी के साथ मैं नेम को भी इंक्लूड कर दूं, तो वो क्या बन जाएगी, मेरी super key बन जाएगी। तो हमने अभी तक क्या देखा, candidate key देखा, आईडी, पासपोर्ट नंबर, आधार नंबर, उसमें से आईडी क्या बन गई, primary key बन गई, और जो बच गए वो क्या बन गए, alternate key बन गई।
इतने में अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब यहाँ पे देखो super key, जैसे अब मैं अगर पासपोर्ट नंबर और नेम इन दोनों को अगर एक साथ लिख लूँ, इन दोनों को अगर एक साथ यूज़ करूँ तो ये भी क्या बन जाती है, एक super key. कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप candidate key में कोई और एट्रीब्यूट उसके साथ ऐड कर दो तो वो क्या बन जाती है, super key बन जाती है। जो super key होती है वो candidate key का सुपर सेट होता है। क्या होता है, सुपर सेट। एक बात और समझिएगा कि candidate key super key हो सकती है, लेकिन super key candidate key होने के बहुत ही कम चांसेस होते हैं। क्यों? क्योंकि super key के अंदर extra variable, extra attributes add होते हैं, जबकि candidate key के अंदर हम मिनिमल लेते हैं। अब इस एग्जाम्पल को देखिए, super key यहाँ पे आईडी और नेम क्या बन गई, यहाँ पे ये एक super key बन गई। candidate key super key हो सकती है, लेकिन super key candidate key नहीं हो सकती। हाँ, अगर आपके पास कोई मिनिमल एट्रीब्यूट अवेलेबल ही नहीं है तब आप super key को candidate key बना सकते हो। अब बात करते हैं foreign key की। तो foreign key हमने जैसे लास्ट क्लास में रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट देखा था, उसमें foreign key हमने यूज़ की थी। तो यहाँ पे एक टेबल है एम्प्लॉय और एक टेबल है डिपार्टमेंट। एम्प्लॉय टेबल में जो आईडी है उसकी primary key है और जो डिपार्टमेंट आईडी है उस एट्रीब्यूट को मैंने डिपार्टमेंट टेबल का primary key बना दिया। तो मतलब ये डिपार्टमेंट आईडी क्या बन गई, एक foreign key बन गई। ये क्या हो गई, एक फॉरेन टेबल हो गई और ये दूसरी एम्प्लॉय टेबल क्या हो गई, एक मास्टर टेबल हो गई। तो इतना आपको समझ में आया foreign key, जब एक एट्रीब्यूट एक टेबल का एट्रीब्यूट किसी दूसरी टेबल की primary key बन जाती है। composite key को क्या कहते हैं, इसको समझिए कि हमारी जो primary key है उसके साथ मैंने एक एट्रीब्यूट और ऐड कर दिया तो वो क्या बन गई, composite key बन गई। जैसे एम्प्लॉय आईडी, नेम और प्रोजेक्ट आईडी, इन तीनों को मिला के मैंने क्या बनाया, composite key. इसको concatenated key भी बोलते हैं। composite key की रिक्वायरमेंट कब होती है, जब आपके पास कोई एक सिंगल एट्रीब्यूट अवेलेबल नहीं है डेटा को यूनिकली फाइंड करने के लिए, तो हम क्या करते हैं, उसके साथ कुछ और एट्रीब्यूट्स को ऐड कर देते हैं और वो क्या बन जाती है, composite key बन जाती है। अब एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं समझिए। एट्रीब्यूट्स टू टाइप्स के होते हैं, prime attribute और non prime attribute. Prime attribute को हम key attribute भी कहते हैं। इसको आप इस तरह से समझिएगा कि candidate key के अंदर जो जो एट्रीब्यूट्स इंक्लूडेड है वो क्या कहलाएंगे, प्राइम एट्रीब्यूट्स। जैसे यहाँ पे आईडी, आईडी तो यहाँ पे सिर्फ primary key है, candidate key वाला एग्जाम्पल हम देखते हैं।
आईडी तो यहाँ पर क्या है, primary key है। हम एक बार हमने पीछे candidate key का एग्जाम्पल देखा था ना, जिसके अंदर हमने candidate key की टेबल पे चलते हैं। एक बार हम कहाँ पे चलते हैं, candidate key की टेबल पर। यहाँ पे देखिए आईडी, पासपोर्ट नंबर और आधार नंबर, ये क्या है, प्राइम एट्रीब्यूट्स है। और नेम और एड्रेस ये candidate key में इंक्लूड नहीं है, तो ये क्या हो गए, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट्स हो गए। इतना हमें समझ आया प्राइम और नॉन प्राइम एट्रीब्यूट्स। अगर आपको चेक करना है कि आपके रिलेशन में प्राइम और नॉन प्राइम एट्रीब्यूट्स कौन कौन से हैं, तो हमें सबसे पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा candidate keys कौन कौन सी है। ठीक है, तो ये था आज का हमारा टॉपिक कीज के बारे में और एट्रीब्यूट्स के बारे में। क्लास अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। Thank you.